नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bharat News Affairs पर। तो दोस्तों, आप अभी अपनी स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे होंगे। यह ट्वीट हमारे संसदीय कार्य मंत्री prahalad joshi द्वारा किया गया है। इसमें आप ट्वीट में पढ़ रहे होंगे कि संसद का विशेष सत्र सत्रहवीं लोकसभा का तेरहवां सत्र और राज्यसभा का दो सौ इकसठवां सत्र आगामी 18 से 22 september के दौरान होगा, जिसमें पाँच बैठकें होंगी। अमृतकाल के समय में होने वाले इस संसद के सत्र में सार्थक चर्चा और बहस होने का को लेकर आशान्वित हूँ। तो यह ट्वीट जब से आया तब से विपक्ष में पूरा खलबली मच गया कि मोदी जी इस सत्र को लाकर क्या करने वाले हैं। अभी कुछ दिन पहले ही संसद का मानसून सत्र हुआ था और फिर अगर कोई बिल पास, उसमें भी सरकार ने बहुत सारे बिल पास कराए थे और फिर अगर कोई स्पेशल बिल लाना ही था तो दिसंबर में जो साल के अंत में जो होता है विंटर सेशन, उसमें सरकार बिल पास करा सकती थी। तो संसद का विशेष सत्र आयोजन करने का क्या रीज़न है? या विपक्ष नहीं समझ पा रहा है, मीडिया के लोग नहीं समझ पा रहे हैं, पर सिर्फ लोग कयास लगा रहे हैं कि हाँ ये हो सकता है, ये हो सकता है। तो वही मीडिया से ही खबर निकल कर आ रही है कि सूत्रों के मुताबिक खबर निकल कर आ रही है कि या तो मोदी जी UCC बिल ला सकते हैं, यूनिफॉर्म सिविल कोड, इस पर वो पहले भी चर्चा कर चुके हैं। कुछ लोग बोल रहे हैं कि one nation one election आ सकता है और इसी की संभावना सबसे ज़्यादा है। जैसा कि आप लोग सभी जानते होंगे कि साल के लास्ट में पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं। अब वो राज्य कौन-कौन से हैं? राजस्थान है, उसके बाद छत्तीसगढ़ है, उसके बाद एमपी है, तेलंगाना है और मिजोरम है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इन राज्यों का चुनाव दिसंबर में होने वाला है। तो कयास यह लगाए जा रहे थे तो कि इसी राज्यों के इलेक्शन के साथ चार महीने पहले ही लोकसभा का भी इलेक्शन करवा दिया जाएगा, हो सकते हैं। इस पर नीतीश कुमार भी बोल चुके हैं कि इलेक्शन की तैयारी की जाए, क्योंकि कभी भी इलेक्शन हो सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट कभी भी भंग करके, संसद भंग करके कभी भी चुनाव लड़ा हो सकता है। उस पर ममता बनर्जी जी भी बोल चुकी हैं कि हो सकता है कि सरकार पहले ही इलेक्शन करवा ले। वो लोग तो ये भी बोल रहे हैं कि सरकार डर गई है, इंडिया अलायंस के बैठकें जो हो रही है उससे डर गई है, हम लोग साथ आ चुके हैं, इस इससे डर गई है। तो तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। मेरा यह मानना है दोस्तों कि हो सकता है कि सरकार one nation one election की तरफ बढ़ जाए, क्योंकि जैसा कि आप, आप लोगों को अभी तक न्यूज़ मिल गया होगा कि आज सुबह ही सरकार ने एक पैनल गठन कर दिया है। पैनल जो वन नेशन और वन इलेक्शन का जो है उसके लेकर एक पैनल गठन किया गया है और उसके हेड पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद होंगे। और उसी से रिगार्डिंग एक डेवलपमेंट आ रही है कि आज सुबह ही भाजपा प्रेसिडेंट जेपी नड्डा जी ने उनसे उनके सरकारी आवास पर जाके मुलाकात किया। और आप लोगों ने फ़ोटो भी देखा होगा कि तो दोस्तों आप लोगों ने फ़ोटो भी देखा होगा कि कुछ दिन पहले ही रामनाथ कोविंद जी से संघ प्रमुख मोहन भागवत मिल चुके हैं। तो ये यह दिखाता है कि बीजेपी अभी भी रामनाथ कोविंद को लेकर बहुत कुछ सोच रही है कि उनका कैसे उनको प्रयोग में लाया जाए, उनको रिटायरमेंट बीजेपी अभी नहीं देना चाहती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वो वो राष्ट्रपति के पद से अब हट चुके हैं, लेकिन बीजेपी उनको अभी भी उनके लेकर बहुत कुछ सोच रही है। ये हमें ये सब मीटिंग से पता चलता है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे हाँ कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी जो हैं वो दलित समाज से आते हैं, तो उनका कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है या इस्तेमाल ना कहकर ये बोल सकते हैं कि उनका कैसे भाजपा को कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं या हमारे कंट्री को कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, इनको लेकर के बीजेपी अभी भी सोच रही है। मेरा मानना यह है दोस्तों। अब आने वाले समय में बताया गया कि ये 18 से 23 september के बीच में संसद के विशेष सत्र में कौन सा लॉ पारित होगा, इस पर मैं अपडेटेड वीडियो बनाकर आपको सबसे पहले सूचित करता रहूँगा दोस्तों। लेकिन अभी फ़िलहाल न्यूज़ यही निकल कर आ रही है कि I N D I A गठबंधन का जो बैठक हो रही थी महाराष्ट्र के मुंबई में, तो उसका रंग फीका पड़ गया है। मीडिया में अब वो बात चर्चा ही नहीं हो रहा है। मीडिया में चर्चा सबसे ज़्यादा यह हो रहा है कि 18 से 23 september के बीच में कौन सा बिल आएगा। लोग यही पता करने में लगे हैं कि कौन सा बिल आएगा, कौन सा बिल नहीं आएगा, यही पता करने में लगे हुए हैं। पर आज का एनालिसिस आपको अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह के न्यूज़ पाने के लिए। धन्यवाद।